भारतीय जनता पार्टी chattisgarh द्वारा निकाली गई परिवर्तन यात्रा शुक्रवार की शाम बालोद पहुंची। शनिवार को बालोद की परिवर्तन यात्रा में शामिल होने व देवरी मारी बंगला में आयोजित आम सभा को संबोधित करने पहुंचे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पर तीखा हमला किया है। पत्रकारों से पूछे गए सवाल पर अरुण साव ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब रायपुर आए थे तो भूपेश जी ने स्वयं कहा था कि हम जितना मांगते हैं उससे ज्यादा देते हैं। अब टीएस सिंहदेव ने वही बात कही कि भरपूर सहयोग केंद्र से मिल रहा है। उनके झूठ को उनके उप मुख्यमंत्री ने ही प्रमाणित किया कि भूपेश बघेल लगातार केंद्र सरकार के खिलाफ झूठे आरोप और बेबुनियाद बात कर रहे हैं।
ये आरोप नहीं है, ये सच्चाई है जो आंकड़े बताते हैं। लगातार हम इस बात को कह रहे हैं कि राज्य सरकार चावल में घोटाले कर रही है, धान को लेकर जनता के बीच भ्रम फैलाने का काम कर रही है। किसानों की तरक्की और बेहतरी का काम केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी ने किया है। देश और प्रदेश में वर्षों इनकी सरकार थी, लेकिन किसानों की कभी चिंता नहीं की। किसानों की चिंता करने का काम, किसानों की तरक्की बेहतरी का काम की शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार बनने के बाद हुई और भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार हो, राज्य में सरकार हो, किसानों की बेहतरी और तरक्की का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। किस, किसानों के लिए कांग्रेस ने कभी कोई काम नहीं किया। आज भी जो ये दावे कर रहे हैं झूठे और बेबुनियाद हैं।
वो मिला है।
उनके अनुभव में अब तक ऐसा भेदभाव जैसा कुछ देखने को नहीं मिला।
कोई चीज़।
देखिए, याद करिए, जब प्रधानमंत्री जी रायपुर आए थे तब भूपेश बघेल ने कहा था कि हम जितना मांगते हैं उससे ज्यादा देते हैं। अब टीएस सिंहदेव जी ने वही बात कही है कि इतना सहयोग केंद्र से मिल रहा है। तो जो हम बोलते हैं कि भूपेश बघेल झूठ बोलते हैं, सवेरे से झूठ बोलते हैं, उनके झूठ को उनके उप मुख्यमंत्री ने ही प्रमाणित किया कि लगातार केंद्र सरकार के खिलाफ ये झूठे आरोप और बेबुनियाद बात ये करते हैं।
फिर लगातार ये कहते।
कि वाई ट्वेंटी का कार्यक्रम रायपुर में हुआ है, लगातार कार्यक्रम हो रहे हैं अलग-अलग संस्थाओं के माध्यम से, सरकार के माध्यम से, तो लगातार जी ट्वेंटी के कार्यक्रम हुए हैं। ये तो कांग्रेस पार्टी जब भी देश का मान सम्मान बढ़ता है, देश उपलब्धि हासिल करता है, इनके पेट में दर्द होता है। अभी जिस प्रकार से दिल्ली में जी ट्वेंटी का लोगों का सम्मेलन हुआ, पूरी दुनिया ने देखा भारत के वसुधैव कुटुंबकम, भारत की संस्कृति, भारत की सभ्यता, वैसे ही chattisgarh या सबले बढ़िया ये संदेश पूरे दुनिया में जा रहा है। इसी से कांग्रेस के लोगों को दर्द होता है और बेबुनियाद और अनावश्यक बातें कहते हैं।